नई दिल्ली गुरुग्राम से आई खुशखबरी के अनुसार दिल्ली और गुरुग्राम के बीच यातायात में अक्सर आने वाली समस्याओं का समाधान होने जा रहा है। द्वारका एक्सप्रेसवे का एक हिस्सा खुलने के बाद इस क्षेत्र की कनेक्टिविटी में सुधार होने की उम्मीद है। National highway authority of India NHAI ने सोमवार को द्वारका एक्सप्रेसवे के पैकेज दो और तीन के बीच कनेक्टिविटी शुरू कर दी है, जो गुरुग्राम और दिल्ली की सीमा पर स्थित है। इस नई सड़क के खुलने से गुरुग्राम से लोग अब यशोभूमि के जरिए सीधे दिल्ली एयरपोर्ट तक पहुंच सकेंगे। इसके अलावा दिल्ली के कई सेक्टर्स जैसे सेक्टर 21, सेक्टर 23, सेक्टर 25 और अन्य से लोग सीधे गुरुग्राम और फिर जयपुर की यात्रा कर सकेंगे। यह कनेक्टिविटी दिल्ली एनसीआर के लोगों के लिए काफी फायदेमंद साबित होगी। अब द्वारका से एनएच आठ के रास्ते दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे तक पहुंचने में जो पहले एक घंटे का समय लगता था, वह अब केवल 20 से 25 मिनट का ही समय लगेगा। इससे वाहन चालकों को अब भारी ट्रैफिक जाम में फंसने की समस्या से राहत मिलेगी। ट्रैफिक मामलों के विशेषज्ञ प्रखर सहाय के अनुसार इस कनेक्टिविटी से हजारों वाहन चालकों को बड़ी राहत मिलेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को इस एक्सप्रेसवे के 19 किलोमीटर लंबे हिस्से का उद्घाटन किया है। हालांकि दिल्ली को इसका पूरा लाभ अगस्त तक मिलने की उम्मीद है, जब एक्सप्रेसवे का शेष 10 किलोमीटर लंबा हिस्सा भी तैयार हो जाएगा। इससे द्वारका और गुरुग्राम जाने वाले लोगों को जाम से काफी राहत मिलेगी। इसके अलावा प्रधानमंत्री मंगलवार को देश भर में पचासी हजार करोड़ रुपए की लागत से तैयार 5,960 रेल प्रोजेक्ट्स का उद्घाटन करेंगे। ये प्रोजेक्ट्स सात सौ चौंसठ स्थानों पर आयोजित होंगे और इन्हें दस हजार से ज्यादा जगहों पर स्क्रीन के माध्यम से दिखाया जाएगा। दिल्ली गुरुग्राम के बीच आए दिन जाम से जूझने वाले लोगों को द्वारका एक्सप्रेसवे का एक हिस्सा खुलने के बाद बड़ी राहत मिली है। इससे समय की ही नहीं बल्कि धन और ईंधन की भी काफी बचत होगी। साथ ही दोनों महानगरों के बीच कनेक्टिविटी बेहतर होने के अलावा कई राज्यों की राह आसान होने की उम्मीद है। इसके साथ ही और भी कई फायदे हैं। सोमवार देर शाम राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई ने द्वारका एक्सप्रेसवे के पैकेज दो और तीन के बीच की कनेक्टिविटी कर दी। यह कनेक्टिविटी गुरुग्राम और दिल्ली बॉर्डर पर की गई है।